सभी दोस्तों को जय हिंद, welcome to my new vlog. तो दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग, आशा करता हूं कि सब अच्छे होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में बात करते हैं CRPF हेड कांस्टेबल मिनिस्टर और एएसआई स्टेनो के दोस्तों आपके एग्जाम है वो दोस्तों पहले ही स्टार्ट हो चुके हैं, कल से आपके एग्जाम दोस्तों स्टार्ट हो चुके हैं। अब दोस्तों इसमें एक महत्वपूर्ण चीज़ आती है कि क्या आप इसमें डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम दे सकते हैं, और दोस्तों यदि आप इसमें डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो आप किस पोस्ट के लिए अपने एग्ज़ाम दे सकते हैं, और दोस्तों क्या होता है प्रोसीजर, कितने साल आपकी चाहिए सर्विस, ऐसे दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट information आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो प्लीज़ वीडियो को देखें लास्ट तक, और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। चलते हैं दोस्तों वीडियो की तरफ। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि जैसे कल से आपके एग्जाम स्टार्ट हो चुके हैं हेड कांस्टेबल मिनिस्टर और एसआई स्टेनो के, और दोस्तों एग्जाम ऐसे कोई टफ नहीं आ रहे हैं, जैसे आपने भी रिव्यू देखे होंगे। अच्छे खासे दोस्तों नॉर्मल एग्जाम आपका आ रहा है जिसमें आराम से आप सेवेंटी अपने स्कोर कर सकते हैं, यानी कि सत्तर मार्क्स दोस्तों नॉर्मल आप लेके आ सकते हैं। और यदि आपका सेवेंटी मार्क्स आ गए तो दोस्तों सिर्फ आपको टाइपिंग क्लियर करनी है, डेफिनेटली आपका एग्जाम जो है क्लियर हो जाएगा। अब दोस्तों बताता हूँ आपको कि यदि आप डिपार्टमेंटल एग्जाम देना चाहते हैं, यदि आप हेड कांस्टेबल मिनिस्टर के पद पे यदि, यदि दोस्तों ज्वाइन करते हैं CRPF में दोस्तों, तो आगे आप किस पोस्ट के लिए अपने डिपार्टमेंटल एग्जाम को दे सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों बताना चाहूँगा कि यदि आप एचसीएम के पद पे आते हैं, यानी कि हेड कांस्टेबल मिनिस्टर के पद पे आते हैं, तो दोस्तों आप सब इंस्पेक्टर जीडी का फॉर्म नहीं भर पाएंगे जो हमारे डिपार्टमेंटल एग्जाम निकलते हैं, जैसे कि हमारा SI/GD निकलता है, हवलदार जीडी निकलता है। तो दोस्तों उस प्रकार के जो एग्ज़ाम होंगे जीडी के रिलेटेड वो आप डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे, क्योंकि दोस्तों आप एक मंत्रालय के पद पे भर्ती हैं। इसके बाद ही दोस्तों आपको बताना चाहूँगा कि जो आप एग्ज़ाम दे सकते हैं वो आप एक एएसआई एम का एग्ज़ाम दे सकते हैं, यानी जिसे हम कहते हैं असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर मिनिस्ट्रियल। जी हाँ बिल्कुल दोस्तों, बिल्कुल आप जो भर्ती होंगे आप हवलदार मंत्रालय के पद पे भर्ती होंगे, और उससे जो एक स्टेप आपका ऊपर होता है वो होता है ए एस I am, यानी कि असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर मिनिस्ट्रियल। तो दोस्तों उसके हमारे फॉर्म निकलते हैं डिपार्टमेंटल, हर साल हमारे फॉर्म निकलते रहते हैं। और दोस्तों जैसे आप भर्ती होकर आएंगे उसके बाद अपने फॉर्म को आप भर के सकते हैं डिपार्टमेंटल के जरिए। अब दोस्तों इसके बाद बात करते हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ में कि आपको कितने साल की अपनी सर्विस होनी चाहिए। तो दोस्तों यदि आपको डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम भरना है, फर्स्ट में आपको अपनी बेसिक ट्रेनिंग कंप्लीट करनी बहुत ज़रूरी है। उसके बाद दोस्तों जब आप अपनी बटालियन में आएंगे तो टोटल आपकी जो ग्राउंड सर्विस होनी चाहिए वो तीन साल कंप्लीट होनी चाहिए। दोस्तों जैसे आपकी सर्विस तीन साल कंप्लीट होती है उसके बाद ही आप ए एस I am के लिए अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि अपने से ऊपर एक जो पोस्ट है डिपार्टमेंटल वैकेंसी हमारी निकलती रहती है, उसके बाद आप अप्लाई कर सकते हैं और दोस्तों उसमें आप भर्ती हो सकते हैं। दोस्तों यदि आप सोच रहे हैं कि मैं हेड कांस्टेबल मिनिस्टर को ज्वाइन कर लेता हूं और उसके बाद मैं टेस्ट देकर डिपार्टमेंटली टेस्ट देकर सब इंस्पेक्टर जीडी में चले जाऊँगा, तो दोस्तों ऐसा नहीं हो सकता है। ये प्रोसीजर अलग होता है, आपका मिनिस्ट्रियल का जो डिपार्टमेंटल है वो अलग है दोस्तों, और जीडी का डिपार्टमेंटल अलग है। यदि आपको उससे ज्वाइन करना है तो आप सी टी जी डी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जैसे हमारे एस एस सी जी डी के फॉर्म निकलते रहते हैं, शायद आपने फॉर्म भरे भी होंगे। तो यदि आप सी टी जी डी के लिए अप्लाई करते हैं, यानी कि एस एस सी जी डी में भर्ती होकर आप CRPF में आते हैं तो दोस्तों तब आप बन सकते हैं SI/GD के लिए। डिपार्टमेंटल हमारे एग्जाम निकलते रहते हैं, उनमें दोस्तों आप अप्लाई करके SI/GD बन सकते हैं। लेकिन दोस्तों यदि आप HCM के पद पे आते हैं तो आपको सिर्फ एक ही चॉइस मिलती है ASIM, और जिसके लिए दोस्तों आप अपने एग्ज़ाम को भर सकते हैं, डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम निकलेगा, अन्यथा दोस्तों आप इसके अलावा कोई और एग्ज़ाम नहीं भर पाएंगे। दोस्तों ये थी कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी। I think आपको कुछ चीज़ें समझ में आई होंगी कि मिनिस्टर स्टाफ एक अलग होता है और GD की दोस्तों एक स्टाफ अलग होता है, दोनों चीज़ें काफ़ी ही डिफरेंस है दोनों में। तो दोस्तों यदि आपको C SI/GD के पद पर भर्ती होना है तो आप CPO SI का फॉर्म भर सकते हैं। जैसे आपको पता है कि अभी हमारे वैकेंसी निकली थी और एग्जाम उसका चल रहा है। तो दोस्तों यदि आप SI/GD के पद पर भर्ती होते हैं CPO SI के तहत तो दोस्तों आप असिस्टेंट कमांडेंट तक का एग्जाम भर सकते हैं। हमारे डिपार्टमेंटल एग्जाम दोस्तों निकलते रहते हैं। तो दोस्तों प्लीज़ मेरे को बताएं कि कल आपका एग्जाम जो यदि हुआ था 22 तारीख को, दोस्तों आपका एग्जाम कैसे गया और कितने अपने क्वेश्चन अटैम्प्ट करें और दोस्तों कितना आपको लगता है कि कितना आप स्कोर कर पाएंगे। दोस्तों ये थी वीडियो, आपको समझ में आया होगा I think, और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन पहले आपको मिल सके। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय।